चलिए अब मैं आपको अपना सक्सेस shloka बताती हूँ जो मैंने चैंट किया था ड्यूरिंग my study days, ठीक है, जिससे मुझे बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिली और मैंने बहुत अच्छा किया स्टडीज़ में। ओके, अब वो कौन सा shloka है? सब लोग हनुमान जी को जानते हैं, है ना? हनुमान जी को सब लोग जानते हैं, थम्स अप करिए। ओके परफेक्ट, ठीक है। सो ये कौन सा shloka है? ये हनुमान जी का shloka है। ओके, और हम इसको चैंट करना भी सीखेंगे। Okay, thank you, thank you. Don't worry Saumya, आपका क्लियर हो जाएगा। जो आज हम कर रहे हैं ना, आप उससे फॉलो करिएगा, डेफिनेटली आप क्लियर कर लोगे। Okay, don't worry. Great. चलिए अब हम इस shloka को देखते हैं, ठीक है। ये संस्कृत में है, आप लोग टेंशन मत लीजिए, बहुत ही इजी है। अभी मैं सब समझाऊंगी आपको कैसे करना है। ये क्या लिखा है? बुद्धिर। बुद्धिर, बुद्धि का मतलब पता है सबको? बुद्धि का मतलब क्या है? बुद्धि का मतलब इंटेलिजेंस, है ना? बुद्धि का मतलब क्या होता है? इंटेलिजेंस। बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत तेज बुद्धि है, है ना, बोलते हैं ना। तो बुद्धिर मतलब इंटेलिजेंस, बुद्धि। ओके, बलम, बलम मीन्स स्ट्रेंथ, बोलते हैं ना बहुत बल है इनमें, स्ट्रेंथ ना, बहुत ताकतवर है। ओके, बलम। यशो, यशो मीन्स what? यश, यश नाम सुना है आपके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे जिनका नाम यश होगा, या हो सकता है आपका ही नाम यश हो। यश मीन्स what? <laughs> ठीक है, सो यश मतलब Fame. Fame, जैसे let's suppose आपके क्लास में कुछ होंगे ना बच्चे बहुत फेमस होंगे, जिनको टीचर्स बहुत लाइक करती होंगी, जिनके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे, तो वो लोग बहुत फेमस होते हैं ना, आप बोलते हैं ना ये बहुत फेमस है। तो यश मतलब होता है Fame, आप भी ऐसे ही फेमस हो जाओगे, ठीक है। धैर्यम, ये क्या लिखा है? धैर्यम, धैर्य मतलब पेशेंस। आपके फ्रेंड्स होंगे जिनका नाम होगा धैर्य, है ना। धैर्य मतलब क्या होता है? पेशेंस। पेशेंस मतलब क्या कि आप बहुत पढ़ाई करते हो, बट हो सकता है कि आपको बहुत अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, पर आपको सब लोग बोलते हैं ना, टीचर्स बोलते हैं कोई बात नहीं बेटा, आप मेहनत करते रहो, आगे और अच्छे मार्क्स आएंगे। आपके फ्रेंड्स बोलते हैं, आपके मम्मी पापा बोलते हैं कोई बात नहीं, आप और मेहनत करो और अच्छे मार्क्स आएंगे, है ना। तो इसे बोलते हैं पेशेंस। तो एक स्टूडेंट के अंदर हमेशा ये पेशेंस होना चाहिए, है ना, कि हम कोई बात नहीं, अगर अभी नहीं रिजल्ट मिल रहा आगे मिलेगा, बट हम मेहनत करते रहें। ओके, निर्भयत्वम, निर्भयत्वम मतलब, निर्भय मतलब क्या होता है? भय मतलब आपको पता है, भय, भय मीन्स डर, डर जाते हैं ना, भय हो, भय लगता है, डर लगता है। निर्भय मतलब निडर, मतलब जिसको कोई डर ना लगता हो, जो फियरलेस हो, जिसे किसी चीज से डर ना लगता हो, ठीक है। निर्भयत्वम मतलब फियरलेस। एग्जाम आ रहा है, कोई टेंशन नहीं, कोई डर नहीं, टीचर स्कोल्ड करेंगे कोई डर नहीं, मम्मी पापा डांटेंगे कोई डर नहीं, ठीक है। तो नहीं डरना नहीं है, किसी से भी डरना नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर गलती की है तो डरना है, अगर गलती नहीं की तो किसी से नहीं डरना, ओके। अरोगता, रोग मतलब क्या होता है? रोग मतलब बीमारी, कोई डिसीज लग जाना, जैसे सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, बॉडी एक हो गया, है ना। हमें हो जाते हैं ना कभी-कभी कि बहुत ठंडी लग गई है, हमें फीवर आ रहा है, या हमें कोई और प्रॉब्लम हो गई है। अब क्या होता है, हम बीमार पड़ जाते हैं तो हम अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाते। तो अरोगता मतलब कि कोई रोग ना लगना, डिसीज फ्री हो जाना, ओके। अजाड्यम, अजाड्यम मीन्स डिटर्मिनेशन, मतलब आप बहुत ज़्यादा डिटरमिन्ड हैं कि हाँ मैं तो ये करूँगा, ठीक है। आपने अगर ये सोच लिया कि आज हमें ये वाला चैप्टर करना है, ये वाला चैप्टर पढ़ना है, तो आप वो करोगे ही करोगे, है ना। कभी-कभी क्या होता है कि ये चैप्टर करना तो है पर चलो कल कर लेंगे, आज खेल लेते हैं, आज ये वाली गेम खेल लेते हैं, ठीक है। ऐसे नहीं करना। जो आपने सोचा है कि ये वाला चैप्टर करना है तो उसको फिनिश करना है, ठीक है। अजाड्यम मतलब डिटर्मिनेशन, ओके। कोई भी काम में अगर हमें सक्सेसफुल होना है तो हमें अपने अंदर क्या लाना होगा? डिटर्मिनेशन, ओके। वाक पटुत्वम, वाक मीन्स वाक, वोकल आपने सुना ना, वोकल जो हम बोलते हैं, ठीक है। वाक पटुत्वम मतलब कि जो भी हम बोलते हैं वो इम्प्रेसिव हो जाता है। मतलब जैसे अब let's suppose कि आपने कोई पोयम बोली अपने स्कूल में और उसको लोगों ने बहुत प्रेस किया, आपके फ्रेंड्स बोले वाओ तुमने कितना अच्छा पोयम बोला, तुमने कितना अच्छा स्पीच दिया, बहुत ही अच्छा था, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, वाक पटुत्वम मतलब जो भी हम बोले उससे लोग इम्प्रेस हो जाएं, ठीक है। आप अपने फ्रेंड से बातें करें तो आपके फ्रेंड्स को बहुत अच्छा लगे, वाओ कितनी अच्छी बातें तुम करते हो, कितनी नॉलेजेबल बातें करते हो। तो वाक पटुत्वम मीन्स टू से गुड, मतलब इम्प्रेसिव, ओके।
हनुमत स्मरणात् भवेत्। हनुमत मीन्स हनुमान जी, ओके। स्मरणात् मतलब स्मरण करना, means to call Hanuman ji, to remember Hanuman ji, okay, उनका ध्यान करना। भवेत मीन्स होता है। Ma'am, I am not a student, I work in a multinational company as a can I perform everything? हाँ, डेफिनेटली डेफिनेटली, चाहे आप स्टूडेंट हैं चाहे आप नहीं हैं, बट आप इन चीज़ों को कर सकते हैं और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आप जो भी कर रहे हैं, ठीक है। सो हनुमत स्मरणात् भवेत्, ओके। चलिए अब, अब हम इसको फिर से एक बार देखते हैं कि हम अगर इस श्लोक को रिसाइट करेंगे तो क्या-क्या चीज़ें हमारे अंदर आएंगी। सबसे पहले हमारे अंदर आएगी व्हाट? बुद्धि। बुद्धि, ठीक है। सबसे पहले हमारे अंदर क्या आएगा? बुद्धि। बुद्धि मीन्स इंटेलिजेंस, ठीक है। बेटा आपको इसका वो मिल जाएगा, ये मैं आपको साथ शेयर करूंगी पीडीएफ, ठीक है। तो आपको ये shloka मिल जाएगा, आप टेंशन ना लो, ओके। और कैसे चैंट करना है वो भी मैं आपको ऑडियो दूंगी, ओके। अभी आप सिर्फ ध्यान लगाकर सुनो, एक एक बात को सुनो बस, ओके। तो बुद्धि, बुद्धि मीन्स इंटेलिजेंस। अगर हम हनुमान जी को याद करेंगे तो क्या क्या होएगा? सबसे पहले हमारे पास क्या आएगी? इंटेलिजेंस, बुद्धि, ठीक है। बुद्धि क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आप पढ़ो और आपको वो याद हो जाए, है ना, ताकि हमें जल्दी जल्दी याद हो जाए। हम कुछ भी पढ़े हमें तुरंत याद हो जाए, मैम कुछ भी हमें क्लास में समझाए तो हमें तुरंत समझ आ जाए। इसलिए हमें क्या ज़रूरी है? बुद्धि, इंटेलिजेंस, ठीक है। बलम मीन्स स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ भी तो ज़रूरी है ना, फिजिकल स्ट्रेंथ। हम स्ट्रांग रहेंगे, हमारे अंदर स्ट्रेंथ रहेगी तो हम कॉन्फिडेंट रहते हैं, है ना। उसके बाद क्या ज़रूरी है? यश। अभी मैंने समझाया ना, <clears throat> यश मीन्स what? Fame. आपको सब लोग जानेंगे, सारी टीचर्स बोलेंगी हाँ वो बहुत ही इंटेलिजेंट है, बहुत ही अच्छा बच्चा है, बहुत ही गुड स्टूडेंट है, है ना। सारे फ्रेंड्स भी आपके पीछे आएंगे कि मुझसे फ्रेंडशिप कर लो, मुझसे दोस्ती कर लो, है ना। तो यश भी ज़रूरी है। तो अगर हम हनुमान जी को याद करेंगे तो पहली तीन चीज़ें क्या आएंगी हमारे पास? बुद्धि, बुद्धिर, ओके। दूसरा क्या आएगा? स्ट्रेंथ, बल। और तीसरा क्या आएगा? यश यानी फेम, ओके। सब लोग आपको पहचानेंगे। उसके बाद क्या आएगा हमारे पास? धैर्यम, पेशेंस आएगा। हमने बहुत मेहनत की और एग्जाम वाले दिन हम घबराने लगे, हमें एंजाइटी हो गई, पता नहीं कैसा होगा, क्या कर पाएंगे। तो ये नहीं होगा, पेशेंस रखना चाहिए। और अगर नहीं अच्छा रिजल्ट आया तो हम निराश नहीं होंगे, क्योंकि हमारे अंदर क्या है? पेशेंस। कोई बात नहीं, इस बार नहीं हुआ, नेक्स्ट टाइम हो जाएगा, नेक्स्ट टाइम अच्छे मार्क्स आएंगे, है ना।
तो पेशेंस बहुत ज़रूरी है। तो फोर्थ चीज़ क्या आएगी हमारे पास? धैर्यम, ठीक है, धैर्यम, पेशेंस। निर्भयत्वम, निर्भयत्वम मीन्स निडर होना, फियरलेस, ठीक है, हम किसी से नहीं डरेंगे। ओके, जो गलत काम कर रहा है उस गलत काम के खिलाफ अगर हम कुछ बोलते हैं तो हमें डरना नहीं चाहिए। ओके, कुछ भी अगर आप देखें कि आपके आसपास, चाहे वो आपके पेरेंट्स ही क्यों ना हो जो गलत चीज़ कर रहे हो, आपके टीचर्स कुछ गलत कर रहे हो, अगर आप कुछ बोलते हो तो you should be fearless, आपको बोलना चाहिए। ओके, हम कभी भी किसी भी रॉन्ग डूइंग को सपोर्ट नहीं करेंगे। ओके, अरोगता, अरोगता means without any disease. Okay, disease free हो जाना। अब हम पढ़ रहे हैं, हमें पढ़ाई भी करनी है, हमारे पास टाइम भी कम है, और अगर हमें सर्दी जुकाम लग गया, फीवर लग गया, तो हम कैसे पढ़ाई करेंगे, है ना। तो इसलिए डिसीज़ फ्री होना भी बहुत ज़रूरी है, हम हेल्दी रहें ताकि हम अपनी पढ़ाई पर अच्छे से ध्यान दे सकें, हम अच्छे से अपनी पढ़ाई कर पाएँ, है ना। तो इसलिए हमें सिक्स्थ चीज़ क्या मिलेगी? अरोगता। ओके, उसके बाद अजाड्यम। अजाड्यम मीन्स डिटर्मिनेशन। डिटर्मिनेशन मतलब किसी भी चीज़ को जब हम कर रहे हैं तो हम बहुत लगन से करें। अगर हमें आज ये चैप्टर कंप्लीट करना है तो करना है, अगर मैम ने ये होमवर्क दिया है तो मुझे ये कंप्लीट करना ही करना है। ओके, तो आपके अंदर ये डिटर्मिनेशन होनी चाहिए, तभी तो हम सक्सेसफुल बनेंगे ना, है ना। अगर हमें आगे सक्सेसफुल बनना है, कुछ अच्छा करना है, तो हमारे अंदर क्या होना चाहिए? डिटर्मिनेशन। ठीक है। वाक्पटुत्वम, वाक्पटुत्वम जैसे अभी मैंने बताया था, आर्टिकुलेटनेस ऑफ स्पीच, मतलब आप जो बोलोगे वो बहुत ही इफेक्टिव होगी, सब लोग उसको बहुत प्रेज करेंगे, वाओ तुम कितना अच्छा बोलते हो, कितना सुंदर बोलते हो, है ना, सब इम्प्रेस हो जाएंगे आपकी स्पीच से। हनुमत स्मरणात् भवेत्, तो जो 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 हनुमान जी को याद करेंगे उनके पास क्या क्या क्वालिटीज आएंगी? सबसे पहली क्वालिटी बुद्धि, ओके, दूसरी क्वालिटी बल, स्ट्रेंथ, तीसरी क्वालिटी फेम, यानी वो फेमस हो जाएंगे। धैर्य मीन्स पेशेंस, आपके अंदर पेशेंस आएगा। निर्भयत्व मतलब fearlessness. Arogata means without any disease, disease free हो जाएंगे। अजाड्यम मीन्स डिटर्मिनेशन। वाक्पटुत्वम मीन्स आर्टिकुलेटनेस ऑफ स्पीच, बहुत अच्छी स्पीच हो जाएगी।
है ना। तो ये सारी क्वालिटीज़ हम सभी Students को चाहिए अपनी लाइफ में, ताकि हम लोग हर तरह से प्रोग्रेस करें, है ना। और हनुमान जी हमें क्या सिखाते हैं कि चाहे हम कितने भी इंटेलिजेंट हों, चाहे हमारे अंदर कितना भी स्ट्रेंथ हो, चाहे हमारे अंदर कितनी भी क्वालिटीज़ हों, पर तब भी हम सबसे ज़्यादा हम्बल रहेंगे। हमारे अंदर बिल्कुल भी ईगो नहीं आएगा, ठीक है। हम सबसे बहुत अच्छे से बिहेव करेंगे, अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करेंगे, टीचर्स की रिस्पेक्ट करेंगे, अपने सभी एल्डर्स की रिस्पेक्ट करेंगे, कभी किसी से बुरे से बात नहीं करेंगे, चाहे वो हमारे घर के वर्कर्स हों, चाहे वो कोई भी हों, हम सबकी रिस्पेक्ट करेंगे और सबको एक जैसे देखेंगे, है ना। तो हनुमान जी हमें यही सिखाते हैं ना। वो कितने, कितना स्ट्रेंथ था उनके अंदर, हनुमान जी के अंदर। उन्होंने अपने एक हाथ से पूरा पहाड़ उठा लिया था, आपको पता है ना। लक्ष्मण जी, जब लक्ष्मण जी के बाण लग गया था, राम जी रो रहे थे कि मेरे भाई को कैसे बचाएंगे, तो फिर हनुमान जी उनके लिए संजीवनी बूटी लेकर आए थे। एक हाथ पे उन्होंने पहाड़ उठाया था, कितना स्ट्रेंथ था उनके अंदर। पर तब भी वो हमेशा ऐसे ही आपको दिखेंगे, सबसे हम्बल, वो हमेशा हम्बल रहते हैं, ठीक है। तो ये क्वालिटी होती है एक गुड ह्यूमन बीइंग की, क्या कि आपके अंदर कितनी भी अच्छाई हो बट आप हम्बल रहिए, ठीक है। आप सबसे अच्छे से बात करिए, सबसे झुक कर बात करिए, सबसे नमस्ते करके बात करिए, है ना। तो हमें एक बहुत ही अच्छा ह्यूमन बीइंग बनना है, स्टूडेंट के साथ साथ एक अच्छा इंसान भी बनना है, ओके। सो ये सब हमें कौन सिखाएगा? हनुमान जी हमें सिखाते हैं। और उनको प्रे करने से, उनको ध्यान करने से उनकी सारी क्वालिटीज हमारे अंदर आती हैं, ओके, ठीक है। तो आप सबको सीखना है ये वाला मंत्र कैसे चैंट करते हैं। आपको अच्छा लगा ये श्लोक तो मुझे थम्स अप करिए। अच्छा लगा आपको? Okay, perfect, wonderful. चलिए, हाँ जी, एक सेकेंड, हैंड रेज हुए हैं, जस्ट अ सेकेंड प्लीज। मुझे नहीं दिख रहा किसका हैंड रेज्ड। ओके, थम्स अप है, ओके परफेक्ट। अच्छा, एक हैंड रेज्ड भी है। हाँ जी, प्रतीक जी, अ, प्रतीक कौशिक।
मैम मैं इस पोजीशन में सही हूँ?
हाँ हाँ, बिल्कुल सही हो आप, बिल्कुल सही हो। <laughs> ठीक है, चलिए अब अब आप सब लोग मेरे साथ चैंट करना सीखेंगे, ठीक है? आपको मेडिटेशन की पोजीशन याद है? दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में, ओके? हाँ, अब मैं एक एक वर्ड बोलूँगी, आप मेरे पीछे पीछे रिपीट करेंगे, लाउडली रिपीट करेंगे, कोई भी मन में रिपीट नहीं करेगा, ठीक है? सब लाउडली करेंगे, ओके? चलिए अपनी आईज क्लोज कर लीजिए और मेरे पीछे पीछे बोलिए। बुद्धिर बलम यशो धैर्यं निर्भयत्वं निर्भयत्वम् अरोगता। बुद्धिर् बलम यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता। अजाड्यम् अजाड्यं वाक् पटुत्वं च। अजाड्यं वाक् पटुत्वं च। हनुमत् स्मरणात् भवेत्। हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Very good. फिर से बोलेंगे। बुद्धिर बलम यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता। अजाड्यं वाक् पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। परफेक्ट। चलिए अब हम पूरा पूरा बोलेंगे, ठीक है? वन वन लाइन बोलेंगे, अब आप रिपीट करेंगे, ओके? दोनों हैंड्स को नमस्ते मुद्रा में कर लीजिए, नमस्ते मुद्रा में। हाँ चलिए अब हनुमान जी को याद करिए, ओके? और बोलिए बुद्धिर्बलम यशोधैर्यम, बुद्धिर्बलम यशोधैर्यम निर्भयत्वम् अरोगता, निर्भयत्वम् अरोगता। अजाड्यं वाक्पटुत्वं च, अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्, हनुमत् स्मरणात् भवेत्। फिर से एक बार बोलेंगे हम, बुद्धिर्बलं यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। ग्रेट। अब आप धीरे धीरे इसको डेली रिसाइट करेंगे तो आप सीख जाएंगे, ठीक है? अब मैं एक बार आपको इसका रेसिटेशन पूरा बताती हूँ कैसे करते हैं। बुद्धिर्बलं यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। ओके, इस तरह से हम इसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब हम 11 टाइम्स इसको बोल रहे हैं और आप लोग अपने दोनों हैंड्स को नमस्ते मुद्रा में रख के सुनिएगा, ठीक है? और अगर हो सके तो आप भी मेरे साथ साथ बोलेगा, ओके? चलिए।
Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। Buddhir Balam यशो धैर्यं निर्भयत्वम् अरोगता अजाड्यं वाक्पटुत्वं च हनुमत् स्मरणात् भवेत्। O Hanumanji, please bless us, bless us, bless us. Now rub your hands, place them on your eyes.
on cheeks, on ears, on your heart and relax. Okay, सबको अच्छा लगा ये सुन के? थम्स अप करिए अगर आपको मज़ा आया। मज़ा आया? Wonderful, wonderful, great. सो अब हमें ये कब कब करना है? सबसे पहले जब भी आप हनुमान जी को याद करेंगे तो आपके दोनों हैंड्स किस में रहेंगे? नमस्ते मुद्रा में। ठीक है, हम प्रे कर रहे हैं ना? हाँ जी, मैं ये सेंड कर दूंगी आप <clears throat> मंत्रा। ठीक है, तो आपको अपने हैंड्स किस में रखने हैं? नमस्ते मुद्रा में। ठीक है, क्योंकि हम प्रे कर रहे हैं ना, इसलिए आपके हैंड्स नमस्ते मुद्रा में रहेंगे। आपकी आईज क्लोज्ड रहेंगी। ओके, फोकस कहाँ रहेगा? जहाँ पर हमने पहले किया था ना ओम chanting में, दोनों आईब्रोज के बीच में, यहाँ पर आप फोकस रखेंगे और आप हनुमान जी को याद करेंगे और देखेंगे कि हनुमान जी आपको खूब सारी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। और जैसे जैसे आप एक एक शब्द बोलेंगे वैसे वैसे विजुअलाइज भी करेंगे। जैसे बुद्धिर् बलम यशो धैर्यम, बुद्धिर मतलब इंटेलिजेंस, बल मीन्स स्ट्रेंथ, यश मीन्स Fame, धैर्यम मीन्स पेशेंस। आप एक एक चीज़ को ध्यान करेंगे कि मेरे अंदर ये सारी क्वालिटीज़ आ रही हैं, हनुमान जी की सारी ब्लेसिंग्स मेरे अंदर आ रही हैं। ठीक है, और ये आपको श्लोक कब पढ़ना है? 11 टाइम्स चैंट करना है। जैसे अभी हमने किया ना चैंट, वैसे ही आप 11 टाइम्स चैंट करेंगे। ओके, कब कब करना है? डेली आफ्टर टेकिंग बाथ। जब भी आप सुबह उठते हैं फिर नहा धो के रेडी हो जाते हैं ना, उसके बाद आपको ये डेली करना है। आप अपने प्रेयर रूम में चले जाइए, जहाँ पर भी आपका प्रेयर रूम है या आपका जो रूम है जहाँ पर भी आप रेडी होते हो, वहाँ पर भी चैंट कर सकते हो। ठीक है, और जब भी आपका एग्ज़ाम हो तो एग्ज़ाम से पहले, जैसे आप अपने एग्ज़ाम हॉल में बैठे हैं ना, एग्ज़ाम होने में अभी टाइम है, अभी मैम पेपर्स डिस्ट्रीब्यूट करने वाली हैं, तो वो जो टाइम होता है ना बीच का 15 मिनट्स का टाइम, तो वो टाइम पे आप ये चैंट करोगे ताकि आपको इंस्टेंट ब्लेसिंग्स मिल जाएं लॉर्ड हनुमान की। ठीक है, तो आप जब ये चैंट करोगे ना अपने एग्ज़ाम से पहले, तो आप बहुत कॉन्फिडेंस रहोगे। मतलब जब आप अपने एग्ज़ाम लिखोगे तो आपके अंदर बहुत कॉन्फिडेंस रहेगा और आप जो भी एग्ज़ाम में देखोगे, जो भी क्वेश्चन देखोगे, आपको उसका आंसर तुरंत याद आ जाएगा, तुरंत आ जाएगा और आप तुरंत उसको लिख सकोगे। ठीक है, तो ये आपको डेली करना है। कब कब? After taking bath and specially before your exams. ठीक है, सबको समझ आ गया?
थम्स अप करिए अगर आपको समझ आ गया हो। Perfect, great.